तो अभी इससे पहले के जो दो वीडियो आपके सामने आए, हमने इसमें क्या चर्चा की, क्या बातें की, आप तमाम को पता है कि हमने शिवाजी महाराज की तालीम का आगाज़ कैसे हुआ और पूरा जो शहर है वो उजड़ चुका था, उसको किस तरह आबाद किए, ये हमने मालूमात हासिल कर लिए। अब आइए हम तीसरा जो अहम नुक्ता है उस पर बात करेंगे। और प्यारे बच्चों, आपको पता है तीसरा नुक्ता क्या है? तीसरा नुक्ता ये है कि दादाजी कोंडदेव, ये कौन थे? ये उस शख्स का नाम है जिन्होंने शिवाजी महाराज को तालीम दी, ये उनके उस्ताद थे। तो तीसरा अहम नुक्ता हमारा ये है कि दादाजी कोंडदेव का बासलाहियत किरदार क्या था, इसके बारे में हम इस वीडियो में मुकम्मल और तफसील से मालूमात हासिल करेंगे। तो आप इस वीडियो को बगौर देखेंगे और बगौर सुनेंगे। तो आप तैयार हैं? चलिए हम वीडियो की तरफ चलते हैं।
दादाजी कोंडदेव का बासलाहियत किरदार। जिस ज़माने में जीजाबाई और शिवाजी महाराज कर्नाटक में मुकीम थे, दादाजी कोंडदेव पूना की जागीर के इंतजामात देखते थे। वो कोंडाना के सूबेदार भी थे। दादाजी कोंडदेव बहुत ईमानदार खादिम थे। जिस तरह वो मामलात में मुस्तैद थे, इसी तरह वो इंसाफ पसंद भी थे। उनका नज़्म ज़ब्त बहुत सख्त था और वो उसूल पसंद इंसान थे। इसी ज़माने में शाहजी राजे के हुक्म पर पूना में एक महल तामीर किया गया जिसका नाम लाल महल रखा गया। दादाजी ने चंद बरसों के लिए मालगुजारी माफ़ कर दी ताकि काश्तकार खेतों में काश्तकारी कर सके। इस तरह काश्तकारी शुरू हो गई। काश्तकार आवारा भेड़ियों की वजह से बहुत परेशान थे। इसका हल निकालने के लिए दादाजी कोंडदेव ने भेड़ियों को मारने के लिए इन पर इनामात का ऐलान किया, जिसकी वजह से बहुत सारे भेड़िए मारे गए। चोरियां बहुत होती थी। इनको ख़त्म करने के लिए उन्होंने काश्तकारों के जत्थे बनवाए जो पहरा दिया करते थे। इस तरह चोरी का खात्मा हुआ। ज़मीन की किस्म के लिहाज से मालगुजारी की शरह मुकर्रर की। इन सारे इंतजामात से रियाया अवाम बहुत खुश हुए। दादाजी दादाजी कोंडदेव और निज़ाम शाह के वज़ीर मलक अंबर के ज़राती इस्लाह और महसूल की वसूलियाबी के सिलसिले में किए गए काम अहम और बुनियादी हैसियत रखते थे।